ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और नारद पुराण से सीखते हैं, चार संकेत लेते हैं जिससे कि हमें जीवन में बचना चाहिए, नहीं तो महापाप होता है, महापाप के भागी बनते हैं हम सभी। नारद पुराण धर्म ग्रंथों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसमें भगवान की कई लीलाओं और ज्ञान का वर्णन मिलता है। नारद पुराण में मनुष्य जीवन से जुड़ी हुई कुछ बातों के बारे में बताया गया है जिनका ध्यान सभी को रखना ही चाहिए। नारद पुराण में चार ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जिनको महापाप माना जाता है। इन कामों को करने पर मनुष्य को निश्चित ही कई दुखों का सामना करना पड़ता है। तो पहले जानेंगे तभी इससे बचेंगे। पहला चीज है गुरु पत्नी के साथ संबंध बनाना। मनुष्य गुरु को गुरु मनुष्य को अच्छे बुरे का ज्ञान देता है। गुरु को पिता के समान और गुरु पत्नी को माता के समान मानना चाहिए। गुरु पत्नी के साथ संबंध रखने वाले या गुरु पत्नी को बुरी नज़र से देखने वाले मनुष्य को ब्रह्मा हत्या से भी बड़ा पाप लगता है। गुरु पत्नी के साथ समागम करने वाले मनुष्य के पापों का प्रायश्चित किसी भी तरह से संभव ही नहीं है। ऐसे मनुष्य को जयंती नामक नरक में उनके पापों की सजा मिलती है। दूसरा है चोरी करना। जो मनुष्य दूसरों की वस्तु हड़पने या चुराने का प्रयास करता है वह महापापी माना जाता है। किसी और की वस्तु को छल से पाने या चुराने से मनुष्य के जीवन के सभी पुण्य कर्म नष्ट हो जाते हैं। चोरी की हुई वस्तु से कभी भी लाभ नहीं मिलता है, बल्कि उसकी वजह से नुकसान का ही सामना आपको करना पड़ता है। कभी अनुभव करेंगे जीवन में तो चोरी करने पर उसके साथ-साथ उसके मित्रों और परिवार को भी कई बार परेशानी का सामना करना पड़ता है। चोरी करने वाले मनुष्य या ऐसे काम में साथ देने वाले मनुष्य को तामिस्त्र नामक नरक में दुख भोगना पड़ता है। मनुष्य को कभी भी यह महापाप नहीं करना चाहिए। इसके अलावा तीसरा है शराब पीना। नारद पुराण में शराब के तीन प्रकार बताए गए हैं। गौड़ी यानी कि गुड़ से बनाई गई, पेस्ट्री यानी कि चावल इत्यादि के आटे से बनाई गई, माधवी यानी कि फूल अंगूर इत्यादि के रस से बनाई गई। स्त्री हो या पुरुष, सभी को इन सभी तरह के शराबों से दूर रहना चाहिए। किसी भी प्रकार की शराब पीने से मनुष्य महापाप का भागी बन जाता है। ऐसे मनुष्य पर भगवान कभी प्रसन्न नहीं होते हैं और उन्हें हमेशा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शराब पीने और पिलाने वाले मनुष्य को विलेपक नाम के नरक में कई यातनाएं दी जाती हैं। मनुष्य को भूल करके भी शराब का पान नहीं करना चाहिए। चौथा है ब्राह्मण की हत्या। ब्राह्मण भगवान ब्रह्मा के मुख से उत्पन्न हुए हैं। पुराणों में ब्राह्मणों को सबसे ऊंचा स्थान दिया गया है। ब्राह्मणों को पूजा करने के योग्य माना जाता है। अगर कोई मनुष्य जान करके या भूल से किसी ब्राह्मण की हत्या कर देता है तो उसे ब्रह्म हत्या का पाप लगता है। यह महापाप माना जाता है। ऐसा कर्म करने वाले मनुष्य को जीवन भर दुखों का सामना करना पड़ता है। सिर्फ ब्रह्मा हत्या करने वाला ही नहीं, बल्कि ऐसे काम में साथ देने वाले मनुष्य को भी कुंभीपाक नामक नरक में यातना सहनी पड़ती है। इसीलिए मनुष्य को भूल करके भी ब्रह्म हत्या के बारे में नहीं सोचना चाहिए, ना ही उसमें भाग लेना चाहिए, ना ही ऐसा करना चाहिए, नहीं तो नुकसान होता है। यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। इन चार कृत्यों से हमें बचना चाहिए जीवन में, अगर सुखी और शांत जीवन चाहते हैं तो। ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। हम आपके लिए नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।